दोस्तों, WWE universal champion Roman Reigns ने मेन इवेंट summerslam में John Cena को हरा दिया। जैसे ही roman reigns ने John Cena को हराया, उसके तुरंत बाद the beast Brock Lesnar की WWE 2021 में एंट्री हुई। जैसे ही brock lesnar की एंट्री हुई तो सभी दर्शक और कमेंटेटर चौंक गए। चौंकने के साथ साथ सभी दर्शक काफ़ी खुश भी दिखाई दिए और उन्होंने brock lesnar का WWE 2021 में स्वागत भी बड़े जोर शोर से किया। एंट्री के बाद brock lesnar रिंग की तरफ जाते हुए दिखाई दिए और फिर वे roman reigns के साथ फेस टू फेस भी दिखाई दिए। brock lesnar अपने एक नए अवतार में नजर आ रहे थे, जहां उन्होंने लंबे बाल और लंबी दाढ़ी रखी हुई थी। हालांकि roman reigns ने तुरंत ही रिंग छोड़ने का फैसला किया, लेकिन brock lesnar रिंग में ही खड़े रहे। उन्होंने पहले तो John Cena को सुप्लेक्स सिटी मूव से रिंग में गिराया और उसके बाद उन्होंने अपना फिनिशिंग मूव F5 से John Cena को फिर से रिंग में गिरा दिया। brock lesnar की धमाकेदार एंट्री से सभी दर्शक काफ़ी खुश भी दिखाई दिए और पूरे WWE ground में सभी दर्शक सिर्फ और सिर्फ brock lesnar का नाम लेकर चिल्लाते हुए दिखाई दिए। दोस्तों, brock lesnar WWE इतिहास के सबसे खतरनाक खिलाड़ियों में से एक है। brock lesnar ने हर बड़े से बड़े फाइटर को हराया है। brock lesnar ने न जाने कितने ऐसे टाइटल्स जीते हैं जो कि एक रिकॉर्ड भी है। दोस्तों, अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर brock lesnar आने वाले समय में किसे चैलेंज करते हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या brock lesnar roman reigns को चैलेंज करेंगे या फिर किसी और को? आप हमें comment सेक्शन में comment करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe भी ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।